आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे नंबर सिस्टम के महत्वपूर्ण टॉपिक रिमाइंडर थ्योरम और डिविजिबिलिटी रूल के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, इससे आगामी एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे और पूछे जाते भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन तिरालीस गुणित तिरासी डिवाइडेड इक्कीस में शेष क्या होगा। अब देखिए दोस्तों इसमें हमें शेष बताना है। आप गुणा करके भी इसको कर सकते हैं सॉल्व इक्कीस का भाग देके, लेकिन हमें वैसा नहीं करना है। तो आइए देखते हैं कि कैसे करते हैं इसको। तो देखिए सबसे पहले हमने क्वेश्चन को लिखा जो भी हमें दिया है। अब देखिए यहाँ पे हम 21 को 21 से मतलब तिरालीस में भाग देंगे और देखते हैं कि रिमाइंडर कितना बचता है। तो 21 दूनी कितना होता है आपको पता है बयालीस होता है, और तिरालीस में से बयालीस घटाएंगे तो आपका रिमाइंडर क्या बचने वाला है, वन बचने वाला है, वो भी किसका, प्लस का वन। अब उसी प्रकार से तिरासी में जब भाग देंगे आप तो इक्कीस चौके कितना होता है, चौरासी होता है। तो यहाँ से रिमाइंडर आपका क्या बचेगा, माइनस वन, क्योंकि ये तिरासी है, चौरासी में से घटाएंगे तो माइनस वन बचेगा। अब देखिए यानी कि आपके पास क्या आ गया, one into minus one upon twenty one. तो इसका मतलब क्या हुआ, आपका रिमाइंडर क्या आ रहा है, माइनस वन। लेकिन दोस्तों ये माइनस वन आंसर नहीं होगा, जब भी रिमाइंडर माइनस में हो तो उसको हर से हमें घटा देना है और वही आंसर होगा, क्योंकि माइनस यानी कि रिमाइंडर शेष कभी भी निगेटिव नहीं होता। तो जब हम 21 में से एक माइनस एक को घटाएंगे तो हमारा आंसर आने वाला है 20 और यही हमारा आंसर होगा। दोस्तों उम्मीद है आप ये चीज़ समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे तो देखिए ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि जैसे कि मान लीजिए कोई संख्या है, मान लीजिए आठ एक संख्या है, उसमें आपको पाँच से भाग देना है। तो देखिए पाँच से जब आप भाग देंगे एक बार जाएगा, पाँच एकम पाँच, यहाँ बचा तीन। अब देखिए एक रिमाइंडर तो तीन हो गया, एक रिमाइंडर क्या होता है, इन दोनों का अंतर, यानी कि पाँच और तीन का अंतर कितना है, दो होता है। लेकिन ये माइनस में होगा क्योंकि देखिए पाँच दूनी कितना होगा, मान लीजिए आपने आगे दिया तो पाँच दूनी कितना होगा, दस होगा। अब दस माइनस जब आप घटाएंगे तो यहाँ क्या बचेगा, माइनस का दो बचेगा। लेकिन हमें क्या लेना है, हमें कभी भी माइनस का जो है वो शेष नहीं लेना है। तो इनका अंतर हम लेंगे तो इनका अंतर क्या होगा, पाँच और माइनस दो का अंतर तीन होगा। यानी कि हमने क्या किया, हर से उसको घटा दिया, और यहाँ पे भी हमने वही किया रहा पिछले क्वेश्चनों में। तो उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है 121 प्लस नब्बे में आठ का भाग देने पर शेष क्या बचेगा, ये हमें बताना है। ऑप्शन देखिए तीन पाँच एक आठ। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों इसको आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं। 121 में आप 90 जोड़ेंगे तो आपका आने वाला है 211, और 211 में अगर आप 8 का भाग देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि रिमाइंडर क्या बचेगा। तो आठ दूनी कितना होगा आपका, सोलह होगा, यहाँ ग्यारह हो गया तो ग्यारह में से छः गया पाँच और ये एक, आठ छिंग अड़तालीस, तो यहाँ पे अड़तालीस, अब ग्यारह में से आठ जाएगा, आपका कितना रिमाइंडर आ रहा तीन, तो तीन आपका राइट आंसर होगा। लेकिन दोस्तों ऐसे नहीं करना है, ये तो इजी क्वेश्चन है इसलिए हमने कर दिया। तो देखिए हम कैसे करते हैं इसको, 121 प्लस नब्बे और डिवाइड में हमने क्या लिखा, आठ लिखा। तो देखिए दोस्तों ये नब्बे होगा। अब देखिए 121 में हमें आठ का भाग देते हैं, देखते हैं कितना रिमाइंडर बचता है। तो आठ एकम आठ एक बार जाएगा, यहाँ हो गया चार यानी कि इकतालीस। अब आठ पंजे चालीस होता है, आपको पता चल गया यहाँ से एक रिमाइंडर बच रहा। उसी प्रकार से आठ एकम आठ, नौ में से आठ गया एक, यहाँ एक आ जाएगा तो ये हो जाएगा दस, आठ एकम आठ। अब यहाँ रिमाइंडर कितना बचा, दो बचा, एक और दो मिलके कितना हो गया, तीन हो गया, यानी कि हमारा आंसर आ गया तीन, यानी कि तीन बटे आठ, रिमाइंडर कितना हो रहा तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा। दोस्तों ध्यान रखना ये छोटा क्वेश्चन है, बताने के लिए हमने इस टाइप से किया भाग देके, लेकिन आगे जब बड़े-बड़े क्वेश्चन आएंगे तो हमें इस टाइप से नहीं करना है, डायरेक्ट करना है। अब भाग गुणा ये सब तो आपको बनता ही होगा, पक्षांतर करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। फिर भी कोई दिक्कत या कोई भी परेशानी होती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्टी सिक्स की पावर थर्टीन डिवाइडेड बाय सेवन में रिमाइंडर ज्ञात करें। तो देखिए दोस्तों हमें क्या दिया है, थर्टी सिक्स और इसकी पावर दिया है थर्टीन और हमें डिवाइड किससे करना है, सेवन से। तो बहुत इजी है, देखिए आपको पता है आप जब डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आएगा, सात पन्ना पैंतीस, यानी कि प्लस वन रिमाइंडर बचेगा। तो यहाँ से अगर वन की पावर कुछ भी हो, थर्टीन दिया है तो यहाँ पे वन की पावर कुछ भी हो वन ही आना है, यानी कि हमारा राइट आंसर क्या होगा, वन अपॉन सेवन, यानी कि वन रिमाइंडर होगा और यही आंसर होगा एक। अब देखिए दोस्तों इसको इस टाइप से भी कर सकते हैं आप कि जैसे थर्टी सिक्स को क्या लिख सकते हैं, छः का स्क्वायर लिख सकते हैं और इसकी पावर थर्टीन लिख सकते हैं। तो देखिए कभी भी किसी की भी पावर की पावर दी हो तो ये आपस में क्या हो जाता है, इंटू हो जाता है घातांक करने के नियम से। तो यहाँ पे क्या होगा, छः की पावर क्या हो जाएगा, छः की पावर हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस। अब हमको डिवाइड किससे करना है, सेवन से। तो अब देखिए यहाँ पे जब हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा भाई, छः छोटा है इसलिए क्या आएगा माइनस वन, और माइनस वन की पावर ट्वेंटी सिक्स और डिवाइडेड बाय सेवन। अब देखिए माइनस की पावर जो है वो इवन है, यानी कि ये जो है वन प्लस हो जाने वाला है, तो यहाँ से भी वन अपॉन सेवन आएगा। तो वहाँ से रिमाइंडर कितना बचा, एक बचा, और यह भी हमारा आंसर है। चाहे आप ऐसे कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन की power forty one plus forty nine की पावर फोर्टी वन निम्नलिखित में से किससे विभाज्य होगी। ऑप्शन देखिए fifty two, fifty four, fifty three, fifty six. तो आइए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। तो वैसे इस प्रकार का जब भी क्वेश्चन हो और जब भी पावर जो है आपकी विषम हो तो डायरेक्ट आप ए और बी को जोड़ दीजिएगा, यानी कि तीन और उनचास जोड़ के कितना होंगे, बावन, और यही आपका राइट आंसर होगा। अब देखिए कैसे, जैसे कि हम लिखते हैं A cube plus B cube, यहाँ देखिए पावर जो है क्या है, विषम है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, A plus B A square minus A B minus होगा प्लस बी स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है। तो देखिए यहाँ पे पावर क्या है, विषम है, तो विषम की जगह पे आप चेक कर सकते हैं कि जब भी पावर विषम होगी तो वो हमेशा ए प्लस बी से भी डिवाइड होगी और A square minus A B plus B square इससे भी डिवाइड होगी संख्या। जैसे ए की जगह आपने ले लिया पाँच, तो पाँच का क्यू प्लस बी की जगह मैं बोलता हूँ दो ले लीजिए, तो दो का क्यू। अब देखिए दोस्तों हम चेक कर रहे हैं तो पाँच का क्यू होता है एक सौ पच्चीस, दो का क्यू कितना होता है, दो का क्यू होता है आठ। अब एक सौ पच्चीस में अगर आप आठ जोड़ते हैं तो आपका आता है एक सौ तैंतीस। अब एक सौ तैंतीस किससे डिवाइड होगा, हमेशा ए प्लस बी से होगा। ए की जगह आपने क्या लिया है पाँच और बी की जगह लिया है दो, यानी कि पाँच और दो मिलके सात होगा। अब देखिए आप सात से भाग दीजिए, ये एक सौ तैंतीस डिवाइड हो जाएगा। सात एकम सात एक बार जाएगा, छः बचेगा सात नाम तिरसठ, यानी कि सात आपका राइट आंसर होगा। यानी कि ए प्लस बी से वो संख्या डिवाइड होगी कब, जब पावर जो है वो विषम होगी। अब देखिए इससे भी डिवाइड होगी, आप चेक कर लीजिएगा, ए की जगह रखिएगा क्या पाँच और बी की जगह रखिएगा दो, तो वो एक सौ तैंतीस जो है इनसे A square minus A B plus B square से भी डिवाइड होगा। तो उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन पूछे ज़रूर जाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन की पावर फोर्टी वन प्लस फाइव की पावर एटी टू कौन सी संख्या से कटेगी। ऑप्शन देखिए ट्वेंटी एट, टू, थ्री और फोर। तो चलिए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि एक पावर जो है इवन है और एक पावर हमारी ऑड है, तो हमारी या तो दोनों पावर क्या होना चाहिए, ऑड होना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पे हम इसको सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले जो दिया है हमने वो लिखा थ्री की पावर फोर्टी वन। अब देखिए मैं इसको लिख सकता हूँ फाइव की पावर टू की पावर फोर्टी वन, बिल्कुल, क्योंकि पावर की पावर जो है वो इंटू हो जाती है और वापस हमें पाँच की पावर बयासी ही मिलेगी। तो देखिए यहाँ से हमको पता चल गया कि जो पावर है यानी कि ए की पावर एन और बी की पावर एन, ये दोनों पावर क्या है, विषम हो जाएगी। तो वो किससे कटेगी, ए प्लस बी से कटेगी, यानी कि हमारा आंसर दो मिनट में आ जाएगा। तो यहाँ देखिए थ्री की पावर फोर्टी वन प्लस पाँच की घात दो को क्या लिख सकता हूँ, पच्चीस की घात इकतालीस। अब देखिए ए की पावर एन और बी की पावर एन, ये दोनों की पावर एन जो है वो विषम है, यानी कि इनका योग ए प्लस बी से ही कटेगा, यानी कि अट्ठाईस हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह सौ इक्यावन इंटू सत्रह सौ अड़तालीस इंटू सत्रह सौ तिरपन इंटू सत्तर इंटू पैंतीस, जब हम इनको डिवाइड करेंगे सत्रह से तो शेषफल क्या प्राप्त होगा। तो दोस्तों चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को लिख लेते हैं, सत्रह सौ इक्यावन इंटू सत्रह सौ अड़तालीस इंटू सत्रह सौ तिरपन इंटू सत्तर इंटू पैंतीस। अब इसको डिवाइड किससे करना है, हमें सत्रह से करना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम इसको डिवाइड करते हैं सत्रह से, तो सत्रह एकम सत्रह और सत्रह तिया इक्यावन, यानी कि ये पूरा डिवाइड हो गया। रिमाइंडर हमारा क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। अब यहाँ कुछ भी रिमाइंडर आए, अगर जीरो से उसका गुणा करेंगे तो जीरो ही आएगा, यानी कि हमारा आंसर क्या आने वाला है, जीरो। उम्मीद है दोस्तों आप ये समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ सत्ताईस प्लस एक सौ उनतालीस प्लस बारह हज़ार छः सौ तिरपन प्लस उन्यासी प्लस अठारह हज़ार सात सौ उनहत्तर को जब आप पाँच से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आपका क्या बचेगा। आइए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को लिख लिख लेते हैं, एक सौ सत्ताईस प्लस एक सौ उनतालीस प्लस बारह हज़ार छः सौ तिरपन प्लस सेवेंटी नाइन प्लस अठारह हज़ार सात सौ उनहत्तर, ये हमें दिया है। अब इसको हमें डिवाइड करना है किससे, पाँच से करना है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए 127 को जब आप पाँच से डिवाइड करेंगे तो आपको पता है आपका रिमाइंडर क्या आने वाला है, प्लस का दो आने वाला है। अब देखिए एक सौ उनतालीस को करते हैं तो पाँच दूनी दस, यहाँ बचेगा तीन। तो या तो आप पाँच सत्ते पैंतीस प्लस चार रिमाइंडर भी ले सकते हैं या पाँच अट्ठे चालीस माइनस वन भी रिमाइंडर ले सकते हैं। तो हम माइनस वन ले लेते हैं। उसी प्रकार यहाँ बारह हज़ार छः सौ तिरपन में पाँच का भाग देते हैं तो पाँच दूनी दस, यहाँ पे बचा दो, पचम पच्चीस, एक, पाँच तिया पंद्रह, प्लस का तीन रिमाइंडर यहाँ से आएगा। सेवेंटी नाइन में देते हैं पाँच एकम पाँच, यहाँ बचा दो, यहाँ से उनतीस हो गया ये, तो पचम पच्चीस प्लस का चार रिमाइंडर भी बचता है या पाँच छक्का तीस माइनस का एक रिमाइंडर भी बचता है। तो हम माइनस वाला ले लेते हैं। अब देखिए यहाँ देते हैं पाँच तिया पंद्रह, दो बचा पचम पच्चीस, दो बचा पचम पच्चीस, ये छब्बीस है, एक बचा यहाँ उन्नीस हो गया, और पाँच चौके बीस, यानी कि यहाँ से भी हमारा माइनस वन रिमाइंडर आया। तो हम देख लेते हैं हमारे पास क्या क्या रिमाइंडर आया। Plus two minus one plus three minus one minus one, ये हमारा रिमाइंडर बचा और यहाँ पे हमने पाँच लिख दिया। अब देखिए दोस्तों ये माइनस वन माइनस वन मिलके क्या हो गया, टू हो गया, किसका, माइनस टू, और माइनस टू माइनस वन क्या हो गया, ये दोनों भी आपस में जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा माइनस थ्री। अब माइनस थ्री प्लस थ्री ये कट जाएगा, तो हमारे पास क्या बच रहा है, केवल टू बच रहा है, यानी कि दो आपका राइट आंसर होगा, दो ही रिमाइंडर बचेगा। अब देखिए दोस्तों आप प्लस प्लस रिमाइंडर भी ले सकते हैं तो भी आपका दो ही आंसर आने वाला है, आप चेक कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, अभी और भी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है उसको भी हम सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक से सौ तक कितनी संख्या पाँच से विभाजित होगी। अब देखिए दोस्तों डिविजिबिलिटी रूल के कुछ क्वेश्चनों को करते हैं। तो ऑप्शन देखिए ट्वेंटी, फोर्टीन, नाइनटीन, ट्वेंटी वन। तो इसको सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले हमें ये पता करना है कि एक से सौ तक की पाँच कितनी बार आएगा और जितनी बार पाँच आएगा उतनी बार उतनी संख्या जो है वो पाँच से डिवाइड होगी, ये आपको पता है। तो जैसे हमने काउंटिंग ऑफ जीरो में किया था कि किसी भी संख्या में या किसी भी नंबर में दो कितनी बार आएगा, पाँच कितनी बार आएगा, उसका पता करने के लिए हम उससे भाग दे देते थे। तो यहाँ पे भी हमें हंड्रेड को पाँच से डिवाइड करना पड़ेगा और डिवाइड करने के बाद हमारा क्या आ रहा, बीस आ रहा और यही हमारा राइट आंसर होगा। अगर दोस्तों आपने नंबर सिस्टम के और अन्य भाग नहीं देखे तो उनको ज़रूर देखिएगा। सभी को बहुत ही बेसिक तरीके से किया है और ऐसे प्रश्नों को कवर किया है जो परीक्षा में कई बार पूछे जाते हैं। तो चलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक से सौ तक के बीच कितनी संख्या पाँच से विभाजित होगी। ऑप्शन देखिए बीस, उन्नीस, इक्कीस, सत्रह। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन को समझिए, उसने क्या बोला है, एक से सौ तक के बीच में, यानी कि एक, दो, तीन ऐसी संख्या है, रेगुलर सीरीज है, और कहाँ तक गई है वो, हंड्रेड तक गई है, यानी कि नाइन्टी एट और नाइन्टी नाइन यहाँ तक गई होगी। ऐसे कर करके रेगुलर सीरीज हंड्रेड तक गई। अब उसने बोला एक से सौ तक के बीच में, यानी कि एक को छोड़ दो और भाई सौ तक को छोड़ दो। तो ये जो बीच की संख्या है, बीच की संख्या कुल कितनी होगी भाई, रेगुलर सीरीज है तो बीच की संख्या आपको पता है कि दो नंबर छोड़ दिए तो 98 बची। अब इस 98 में जब आप पाँच से भाग देंगे तो कितनी संख्या पाँच से विभाजित होगी, यानी कितनी संख्या पाँच से विभाजित होगी। हम पाँच से भाग दे के देखते हैं तो पाँच एकम पाँच, यहाँ हो गया चार, पाँच नाम पैंतालीस, यानी कि उन्नीस ऐसी संख्याएँ हैं एक से सौ के बीच में जो पाँच से विभाजित होंगी। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है एक से दो सौ के बीच कितनी संख्या चार और पाँच दोनों से विभाज्य होगी। ऑप्शन देखिए आठ, नौ, सात और ग्यारह। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें देखिए चार और पाँच दोनों दिया, अभी तक एक ही नंबर देता था डिवाइड करने के लिए, तो हमें कुछ नहीं करना है, चार और पाँच का एलसीएम ले लेना है। तो चार और पाँच का एलसीएम क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। ये आपको पता होना चाहिए एलसीएम कैसे लेते हैं। तो देखिए अब एलसीएम आ गया बीस, यानी कि एक से दो सौ के बीच में अगर जो भी संख्या बीस से डिवाइड हो जाएगी तो वो संख्या चार और पाँच दोनों से विभाज्य होगी। तो आइए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए एक से दो सौ के बीच बोला है, यानी एक को भी हमें छोड़ना पड़ेगा और दो सौ को भी हमें छोड़ना पड़ेगा। अब बीच की कितनी संख्या बची आपको पता है रेगुलर सीरीज में 198 टोटल संख्या बचेगी। तो 198 में हमें किसका भाग देना है, 20 का भाग देना है, क्योंकि चार और पाँच दोनों से बोला है। तो यहाँ पे देखिए हमें शेष से कोई मतलब नहीं होता, कितनी बार भाग जा रहा है। आपको पता है कि अगर आप 20 का भाग 10 बार पढ़ेंगे तो 200 हो जाएगा, तो हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है, कम पढ़ना है, तो 20 का पहाड़ कितनी बार, 9 बार भाग जाएगा।
और नौ ही आंसर होगा, यानी कि एक से दो सौ के बीच में नौ संख्याएँ ऐसी होंगी जो चार और पाँच दोनों से विभाजित होंगी। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, सौ से दो सौ तक कितनी संख्या जो है वो चार और पाँच से दोनों से विभाजित होगी? ऑप्शन देखिए छः, आठ, पाँच, चार। तो चलिए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ कुछ नहीं करना हमें, एक से लेके दो सौ तक देखना है कि कितनी संख्या चार और पाँच, यानी कि इनका एलसीएम बीस होगा, बीस से डिवाइड होगी और हम माइनस कर देंगे किससे, एक से लेके निन्यानवे तक की संख्या से, तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्योंकि उसने क्या बोला है, सौ से दो सौ तक बोला है, तो एक से दो सौ तक देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दो सौ में बीस का भाग देना पड़ेगा, ये चीज़ आपको पता है। और यहाँ निन्यानवे में पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक से निन्यानवे तक में इसमें भी बीस का भाग दे देंगे, शेष से हमें कोई मतलब नहीं रहता। तो यहाँ से देखिए आप जब भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, दस बार, और यहाँ से जब आप भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, चार बार। अब देखिए इनका अंतर कितना आ रहा है, छः, यानी कि आपको पता चल गया कि सौ से दो सौ तक कितनी संख्याएँ चार और पाँच से डिवाइड होंगी, छः, और यही आपका राइट आंसर होगा। उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह न्यूनतम संख्या ज्ञात करो जिसे पाँच तीन सात से उत्तरोत्तर भाग देने पर शेषफल दो एक दो प्राप्त हो। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन जरूर परीक्षा में पूछे जाते हैं। ऑप्शन देखिए एक सौ चौवालीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ बयालीस, एक सौ चालीस। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं बहुत ही शानदार मेथड से। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या लिखा, जो क्वेश्चन दिया है किससे भाग देना है हमको, पाँच से देना है, उत्तरोत्तर यानी लगातार तीन से देना है, फिर किससे देना है, सात से देना है, और हमारा रिमाइंडर क्या आना चाहिए, दो एक दो, और वो संख्या बताना है। तो देखिए यहाँ पे कुछ नहीं तो यहाँ पे हम एक ले लेते हैं। अब देखिए सात का एक से गुणा करेंगे कितना आएगा हमारा, सात आएगा। अब जो भी संख्या प्राप्त हुई है उसको दो में जोड़ देंगे तो यानी कि कितना आ रहा है, नौ आ रहा। उसी प्रकार से यहाँ पे करेंगे, नौ तिया कितना होता है, सत्ताईस होता है। अब सत्ताईस में आप एक जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हमें यहाँ लिखना है। अब उसी प्रकार अट्ठाईस, सॉरी उसी प्रकार आपको क्या करना है, अट्ठाईस में पाँच का गुणा करना है, तो आप करके देखिएगा, पाँच अट्ठे चालीस, यहाँ कितना बचा आपका चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह, एक सौ चालीस हो गया। अब एक सौ चालीस में आप ये दो जोड़ देंगे, इनका आपस में गुणा करके जो भी आएगा उसको जोड़ना है, तो एक सौ बयालीस हमारा राइट आंसर होगा दोस्तों। एक सौ बयालीस में ही आप पाँच तीन सात से उत्तरोत्तर भाग देंगे तो आपका रिमाइंडर यही बचने वाला है। आप चेक कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। कुछ नहीं करना है, इनका आपस में गुणा करके ये जोड़ना है और संख्या हमें जो भी आती जाएगी वो लिखते जाना है। तो दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन ज़रूर परीक्षा में पूछे जाते हैं नंबर सिस्टम से। तो चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन देखते हैं इस टाइप का।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संख्या को जब छः सात आठ से उत्तरोत्तर भाग दिया जाता है तो क्रमशः शेषफल तीन पाँच चार प्राप्त होता है, तो उस न्यूनतम संख्या को आठ सात छः से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? ऑप्शन देखिए आपके सामने है, एक चार तीन, पाँच दो तीन, दो दो एक, तीन पाँच एक। तो आइए दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चनों को भी सॉल्व करते हैं, कैसे करते हैं अब आपको पता चल गया होगा। तो सबसे पहले उत्तरोत्तर जब भी दिया हो तो हम स्टेप बना लेते हैं। तो संख्या क्या है, जब एक संख्या को छः से दिया जाए, सात से दिया जाए और आठ से उत्तरोत्तर भाग दिया जाए तो हमारा रिमाइंडर क्या बचता है, तीन बचता है, पाँच बचता है, चार बचता है। तो हम वो संख्या ज्ञात कर सकते हैं। अब फिर उस संख्या को हम आठ सात छः से भाग देकर देख लेंगे कि शेषफल क्या बचेगा। तो चलिए करने ज्ञात संख्या ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आठ और एक का गुणा करना पड़ेगा, आठ का आठ और चार जोड़ दिया तो कितना आ रहा हमारा, बावन आ रहा है, यानी कि जो भी आएगा वो प्लस करना है। अब बारह सत्ते कितना होता है, चौरासी होता है, चौरासी में अगर आप पाँच जोड़ देंगे तो हो जाएगा कितना, नवासी, एटी नाइन आ जाएगा यहाँ से। अब देखिए एटी नाइन में सिक्स का इंटू करके थ्री का गुणा करना है, थ्री जोड़ना है। तो देखिए गुणा करते हैं हम, छः नाम कितना होता है, चौवन की चार हासिल पाँच, आठ छिंग अड़तालीस और पाँच कितना होता है, तिरपन, यानी कि हमारा आ रहा पाँच सौ चौंतीस। और पाँच सौ चौंतीस में अगर आप तीन जोड़ेंगे तो आपका यहाँ पे आने वाला है पाँच सौ सैंतीस, यानी कि वो संख्या क्या है, पाँच सौ सैंतीस है, जिसको छः सात आठ से उत्तरोत्तर भाग देने पर शेष क्या बच रहा है, तीन पाँच और चार बच रहा है। अब छः सौ पाँच सौ सैंतीस में ही हमें किससे भाग देना है, अब देखिए ये संख्या क्या है, पाँच सौ सैंतीस है। अब इसे हमें किससे भाग देना है, आठ से देना है, सात से देना है और छः से देना है, और हमें भाग दे के बताना है कि रिमाइंडर क्या बच रहा है। अब देखिए जब आप आठ से भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, आठ छः अड़तालीस, छः बार गया। अब यहाँ कितना बचा आपके पास, पाँच बचा। अब आठ सात छप्पन, यानी कि सात बार गया, तो रिमाइंडर यहाँ से कितना बच रहा है आपका, एक बच रहा है, तो हमने यहाँ पे एक लिख दिया। अब जब आप सात से देंगे तो सात नाम कितना, नौ बार जा रहा है, तिरसठ, रिमाइंडर कितना बच रहा है, चार बच रहा है, हमने चार लिख दिया। अब जब छः से भाग देंगे आप तो कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, और रिमाइंडर कितना बच रहा है, तीन बच रहा है। तो यहाँ देखिए लगातार जब आप पाँच सौ सैंतीस जो संख्या प्राप्त हुई है उसे आठ सात और छः से भाग देते हैं तो रिमाइंडर क्या बचता है, एक चार तीन, और एक चार तीन ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा दोस्तों। उम्मीद है आप ये चीज़ समझ गए होंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन है आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क। इसका आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि क्या होगा। और वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नंबर सिस्टम के नेक्स्ट भाग में जल्दी ही, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।